હિન્દુઓની આસ્થાનું કેન્દ્ર એટલે જોશીમઠ, પરંતુ જોશીમઠ આજે સંકટમાં મુકાયું છે. આસ્થા સાથે અહીં અસ્તિત્વ પણ જોખમાયું છે. જોશીમઠની જમીન ધસી રહી છે, મકાનો તૂટી રહ્યા છે, પહાડ ફાટી રહ્યા છે અને નાગરિકો દહેશતમાં છે. જો કે સવાલ એ સર્જાય કે જોશીમઠની આ સ્થિતિ પાછળ કોણ જવાબદાર? કેમ જોશીમઠની આવી સ્થિતિ સર્જાઈ? શું આ સંકટ પાછળનું કારણ એનટીપીસી છે? આ તમામ સવાલોના જવાબ મેળવવા ટીવી નાઇનની ટીમ પહોંચી ગ્રાઉન્ડ ઝીરો પર અને જોશીમઠની જનતાનો મત જાણવાનો પ્રયાસ કર્યો. ત્યારે શું લોકોની સમસ્યાઓ છે, શું કર્યા છે લોકો, સાંભળો.
तो शिलान्यास करता है वो जिम्मेदार है, या मौजूदा सरकार को अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए थी, वो जिम्मेदारी सरकार ने नहीं निभाई? आपको क्या लगता है? हाँ, आप बोलिए।
जो बड़े बड़े पदों पे बैठे रहते उनकी जिम्मेदारी हमारा ये बचाना। उनको जब जमीन जा रही थी वहाँ पे तब उन्होंने क्यों हस्तक्षेप नहीं किया इसका, ये बात हम रखते हैं आज।
अच्छा, रेणी में जब आपदा आई थी तब भी इंडिकेशन मिला था कि रोक दो वरना सब कुछ खत्म कर देंगे। क्या सरकार ने कोई सीख ली?
कुछ नहीं सीख ली, और तब भी उनका काम वैसे ही चलता रहा और इतने दिनों तक वहाँ पे आदमी फंसे रहे, अभी उन्होंने को निकालने की कोशिश नहीं करी,
कोई कोशिश नहीं की। क्या सरकारों ने अपनी जिम्मेदारी निभाई? आप तो नगरपालिका अध्यक्ष हैं और अभी भी विकास कार्य मैं देख रहा था कागजों पर तो बंद हो गया है। पिछले तीन दिन से जो मैं घूम रहा हूं मुझे तो यह नजर आ रहा है कि अभी भी कंस्ट्रक्शन चल ही रहा है, कुछ भी नहीं रुका सिवाय एनटीपीसी के, वो भी अंदर खाने चल रहा होगा तो किसी को जानकारी नहीं।
जो भी विकास कार्य थे बीच में प्रशासन का रोक दिया गया है, इस पर पूर्णतः रोक लगा दी गई है। यदि कहीं पर चल रहा होगा तो हम चिन्हित, उनको चिन्हित करके हम आगे ब-, ब-, बताएंगे कि इनको बंद किया जाए, क्योंकि जो अभी जो विकास के जो कार्य गतिविधि जो बढ़ी है कुछ वर्षों में, जो क्योंकि जिला विकास प्राधिकरण का यहाँ गठन किया गया है, जोशीमठ को भी उसके अंदर लिया गया है। नगर पालिका के पास शक्तियां नहीं थी कि काम को रोक सके, ये जिला विकास प्राधिकरण के पास, पास ही शक्तियां थी।
अच्छा, नगर पालिका के पास शक्तियां नहीं थी।
जी,
क्या लग रहा है आपको, क्या जो सिचुएशन आप देख रहे हैं उसमें क्या समझ में आ रहा है?
देखिए, मैं कहना चाहूँगा यहाँ पर अभी आपने बात करी 600 से ज़्यादा मकान इसमें प्रभावित हैं, वो तो प्रत्यक्ष दिख रहा है जिन पे दरारें आ चुकी है, लेकिन हम भविष्य की तैयारी करें किन किन लोगों को खतरा हो सकता है इससे। हमारा नरसिंह मंदिर प्रांगण में दरारें पड़ चुकी है। मैं आपको बताना चाहूँगा, जब ये एनटीपीसी का प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, जब ये सुरंग खुदना शुरू हुई थी, तो सबसे पहले ये सामने दंड धारा है, इसका पानी यहाँ पर प्राकृतिक रूप से आता था, ये सूख गया था और उसी के एवज में यहाँ पर आंदोलन किया गया जोशीमठ में। जोशीमठ के लोगों ने ऐसा नहीं कि आंदोलन नहीं किया, एनटीपीसी के खिलाफ आंदोलन किया और उसके एवज में उन्होंने 16 करोड़ रुपए जरूर पानी के लिए यहाँ पे दिए थे। हालांकि वो योजना भी कहीं से आई नहीं और आज स्थिति इतनी गंभीर हो चुकी है कि आप 600 तो लोग इधर उधर जा ही चुके हैं और आज भविष्य में भी और बड़ी जनसंख्या को खतरा।
बड़ी बड़ा संकट है। ऋषि जी, बार बार लोग आंदोलन करते रहे, बार बार लोग चेताते रहे, बार बार लोग बताते रहे, आप तो ये कह के पल्ला झाड़ देते हैं कि जिसने शिलान्यास किया उसकी गलती थी। आपकी जिम्मेदारी क्या है? 600 से ज्यादा लोग विस्थापित हो गए। मैं उन घरों में आया हूं, आप गए थे उन घरों में?
मैं उन घरों में गया हूं, हालत देखिए, छह सौ घरों में से सौ घरों में तो लाइनें रहने लायक नहीं है।
आपने हालत देखी उनकी क्या है? अच्छा, आप रहने लायक नहीं, आप खुद ये बात मान रहे हैं। उन परिवारों का क्या होगा?
मन उन परिवार उन पर
कैसे आप विस्थापित करेंगे? कैसे उनको दोबारा मकान देंगे? कैसे उनकी जमीन देंगे? जिन्होंने 50 साल में मकान बनाया है, आप एक साल में कैसे मकान बना के दे देंगे?
उनके लिए सरकार पूर्ण रूप से चिंतित है।
हम्म, हाँ, हाँ,
आज चाहे हमारे भारत सरकार के नरेंद्र मोदी जी हों, चाहे राज्य सरकार के धामी जी हों, जोशीमठ के लिए बहुत चिंतित है।
हाँ, हाँ।